हेलो लेडीज़, तो आज मैं हाजिर हूँ आपके सामने Miniso का Haul लेके। ये सामान मैंने मंगवाया है अमेज़ॉन से। जी हाँ, अमेज़ॉन पर भी Miniso के प्रोडक्ट्स जो हैं वो अब अवेलेबल हैं और मेरे लिए ये बहुत नई बात थी, तो इसलिए मैंने पहली बार मंगवाया है अमेज़ॉन से Miniso का सामान। Miniso मेरा काफ़ी फेवरेट ब्रांड है, मैं पिछले 2-3 साल से यूज़ करती हूँ अपने Makeup को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए, और बहुत सारे ट्रैवलिंग सामान भी वहाँ मिल जाते हैं, छोटी छोटी चीज़ें रोज़मर्रा की बहुत हेल्पफुल चीज़ें मिल जाती हैं इस ब्रांड के पास। तो मेरा सामान जो है आ चुका है कोरियर से और मैं आपको आज ये सब दिखाने वाली हूँ। तो Haul को शुरू करने से पहले मैं बता दूँ कि मैं हूँ विनी और आप देख रहे हैं TheHopeStory. Products के सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां जाके चेक कर सकते हो। तो जो सबसे पहली चीज़ मैंने मंगवाई है वो है ये, और ये है Storage bag. ये है 460 रुपीज़ का, जो कि ट्रैवलिंग में बहुत काम आता है। और मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। ये मेरे पास पहले भी था, बट एक बार मैं कहीं बाहर गई और ये वहाँ गुम गया मुझसे, तो इसलिए मैंने नया मंगवाया है। ये कुछ इस तरीके का होता है और ये पैराशूट जैसे मटेरियल में होता है, जिससे कि अगर आपको अपने इसके अंदर जो भी स्टोर करना है अंडरगारमेंट्स वगैरह, अगर वो गीले भी हों या स्विमिंग कॉस्ट्यूम हो, तो कोई आपको जो है इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसमें आप यहाँ पर आराम से अपने जो ब्रा है वो रख सकते हो। कम से कम 3 से 4 ब्रा इसमें आ जाती हैं। और यहाँ पर छोटे पॉकेट सेक्शंस दिए हुए हैं, यहाँ पे आराम से आपकी पैंटीज़ आ जाती हैं। तो एक ही जगह पे आपके सारे अंडरगारमेंट्स हो जाते हैं। और इसका जो मटेरियल है काफ़ी अच्छा मटेरियल है। और कलर मैंने इसमें पिंक मंगवाया है। I am sure इसमें और भी बहुत सारे कलर्स जो होंगे वो अवेलेबल होंगे, बट मैंने इसमें पिंक मंगवाया है। ओके, नेक्स्ट मैंने मंगवाए हैं ये ब्रशेस। Miniso के जो ये ब्रशेज़ हैं इनको मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, और जो और ब्रांड्स के ब्रशेज़ आते हैं मुझे नहीं पता वो इतने महंगे क्यों होते हैं। ये 190 रुपीज़ का है और मुझे ऐसा लगता है कि आप इसे 2-3 महीने यूज़ करके फेंक भी सकते हो, क्योंकि जो डर्मेटोलॉजिस्ट होते हैं वो ये सजेस्ट करते हैं कि आपको अपने Hair Brushes को चेंज करते रहना चाहिए। तो Miniso के ब्रशेज़ यूज़ करते हुए मुझे काफ़ी टाइम हो गया।
नेक्स्ट ब्रश जो मैंने मंगाया है उसको Miniso मसाज कॉम बोलता है और मैं इसको ऐसे यूज़ करती हूँ कि जिस दिन मैं अपने बालों पर ऑयलिंग करती हूँ तो उसके बाद मैं इससे 3-4 बार अपने बालों में इसको जो है फेर लेती हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि उससे जो आपका ऑयल है वो अच्छे से स्प्रेड हो जाता है। और मैं ऑयलिंग के लिए एक अलग ब्रश रखती हूँ जिससे कि जो बाकी ब्रशेज़ हैं उन पर ऑयल ना लगे। नेक्स्ट प्रोडक्ट है Beauty Blender. ये 200 रुपीज़ का है। मैं आपको खोल के दिखाती हूँ, ऐसे आपको नहीं दिखेगा। Let me open it. ये बहुत ही खूबसूरत और क्यूट सी पैकिंग में है और इस पैकिंग के लिए ही मैंने इसे मंगवाया क्योंकि मुझे लगता है कि अगर आप ब्यूटी के प्रोडक्ट्स को खुले में रखते हो तो उसके अंदर मिट्टी जाती है जो आपके स्किन के लिए अच्छी नहीं होती। तो ये इस तरीके के, ओ सॉरी, तो इसकी जो पैकिंग है वो बहुत खूबसूरत है और मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। It is very good. मैंने इसके रिव्यूज़ पढ़े थे, इसके रिव्यूज़ बहुत ही अच्छे हैं अमेज़ॉन पे, इसलिए मैंने इसको मंगाया। और ये भी बहुत ही चीप है, 200 रुपीज़ में beauty blender. Okay, next product है, ये एक Makeup ऑर्गेनाइज़र है 230 रुपीज़ का। इसको भी मुझे आपको खोल के दिखाना पड़ेगा because इसमें कंपार्टमेंट्स हैं, तो इसको हम खोल लेते हैं। ओके, ये इस तरीके से जो है खुल जाता है। लाइक यहाँ पे आप अपनी बॉटल्स रख सकते हो, ब्रशेस रख सकते हो। मैंने इसको मंगवाया है कॉटन रखने के पर्पज़ से। यहाँ पर मैं अपने Makeup के जो कॉटन के स्वैप्स होते हैं जिनसे हम अपना फेस क्लीन करते हैं वो रखूँगी, और यहाँ मैंने सोचा है अपना जो Makeup रिमूवर होता है वो रखूँगी। अब let's see मैं इसको कैसे यूज़ करती हूँ, लेकिन ये भी आप ऐसे ढक सकते हो, तो इसलिए मुझे ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी थी। और अगर आप Makeup ऑर्गेनाइज करने के कुछ और प्रोडक्ट्स देखना चाहते हो या और अगर आप Makeup ऑर्गेनाइज करने के कुछ और प्रोडक्ट्स देखना चाहते हो और देखना चाहते हो कि मैंने कैसे अपने Makeup को ऑर्गेनाइज किया है, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं ज़रूर इस पर भी वीडियो बनाऊंगी। लास्ट वीडियो जो मैंने बनाया था कि आप अपने ब्लाउजेस को कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं वो है ये, उसे भी जाकर देखना मत भूलना। तो ये तो हो गई वीडियो की प्रमोशन, अब हम चलते हैं Haul में आगे। ओके, तो नेक्स्ट है, तो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, Makeup से रिलेटेड ही है। मैंने मैक्सिमम सामान जो है वो Makeup से रिलेटेड मंगवाया है। इस तरीके से यहाँ पर ये हल्के हल्के ब्रिसल्स हैं और ये सॉफ्ट सा कुछ है। जो मैंने रिव्यूज़ में पढ़ा था वो ये था कि आपको वीक में एक बार इससे अच्छे तरीके से स्किन को क्लीन करना चाहिए, कोई भी क्लिनज़र लगा के या कोई फेस क्रीम लगा के। तो मैं यूज़ करके आपको बताऊंगी कि प्रोडक्ट कैसा रहा, बट इसके रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे थे इसलिए मैंने इसको मंगा लिया। प्राइस I think मैंने आपको बता दिया है, ये 260 रुपीज़ का है। ओके, नेक्स्ट प्रोडक्ट है, नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये ब्रश, और इस ब्रश की क्या खास बात है, पहले आप क्लोजअप में ब्रश देख लीजिए। ये 360 रुपीज़ का है और मैंने इसको इसलिए मंगवाया क्योंकि जब मैं मार्केट गई अपने लिए ब्रशेस ख़रीदने के लिए तो मार्केट में ब्रशेस इतने एक्सपेंसिव हैं कि मैं खाली हाथ वापस आ गई। और उसके बाद जब मैं अमेज़ॉन पे सर्च कर रही थी तो मुझे Miniso के ब्रशेस जो हैं वो बहुत इकनॉमिकल लगे। मैं ऑलरेडी Miniso का एक जो ब्रश है वो यूज़ कर रही हूँ, वो बहुत ही अच्छा ब्रश है, उसे भी मैंने 300 रुपीज़ में मंगवाया था। और Miniso के ब्रशेस की अच्छी बात ये है कि ये 3 in 1 या 5 in 1 होते हैं। जैसे ये एक ब्रश है, इसके अंदर ये एक और ब्रश है, फिर इसके अंदर एक और ब्रश है और फिर ये एक और ब्रश है। तो 1 2 3 4, it's like 4 in 1। तो ट्रैवलिंग के लिए भी बहुत अच्छा है और बहुत इकोनॉमिकल है। और it's very soft, like quality wise ये बहुत अच्छा लग रहा है। और Miniso के Makeup के जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने आज तक यूज़ किए हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। मैंने उनकी लिपस्टिक की रेंज, नेल पेंट की रेंज नहीं यूज़ की है, लेकिन मैंने उनका ऑलरेडी मैं एक 3 in 1 वाला ब्रश यूज़ कर रही हूँ। मैंने Makeup ऑर्गेनाइज करने के काफ़ी सामान ऑलरेडी मंगवाए हुए हैं और ये मैंने और मंगवाया है। ओके, नेक्स्ट मैं आपको ब्रशेज ही दिखाती हूँ because मैंने आई Makeup के लिए एक और सेट मंगवाया है और ये इसका प्राइस है 350 रुपीज़। ये 350 में 5 आई ब्रशेज़ हैं, which is damn cheap. और क्वालिटी वाइज 350 रुपीज़ में आपको 5 ब्रशेज़ मिल रहे हैं। और अमेज़ॉन पे कितनी बार इस पे 20% 30% ऑफ भी आ जाता है। तो क्वालिटी मैंने अभी नहीं देखी है क्योंकि मैंने फर्स्ट टाइम मंगवाए हैं। No, quality wise it's very good and look at the colour, pink again. <laughs> तो बहुत ही सुंदर कलर है इसका। और ये 5 ब्रशेज़ हैं। तो मैं आजकल अपने आईज़ के Makeup के ऊपर काफ़ी एक्सपेरिमेंट्स कर रही हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं, तो इसके लिए मैंने ये मंगवाया है। Okay, next product is again a brush. Okay, ये है 260 रुपीज़ का और ये भी 2 आई ब्रशेज़ हैं। इसको भी हम खोल लेते हैं। ये भी बहुत खूबसूरत हैं, ये गोल्डन कलर के ब्रशेज़ हैं और इसकी क्वालिटी इस वाले से बेटर है। ये ज़्यादा मुझे सॉफ्ट लग रहा है। हाँ, इसकी क्वालिटी जो है इससे बेटर है। लेकिन ये आपको 5 ब्रशेज़ मिल रहे हैं, तो अगर आप बिगनर हैं आई Makeup में तो ये वाला मंगा सकते हैं। ये मुझे काफ़ी प्रोफेशनल लग रहा है, ये साइज़ में भी बड़ा है, तो ये काफ़ी मुझे, जिनको बहुत ही अच्छे तरीके से आता हो आई Makeup तो वो ये ले सकते हैं। Okay, then next is नेक्स्ट है ये बहुत ही अच्छी चीज़ है और ये मेरी सेकंड परचेज है सेम आइटम की Miniso से। ये मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। सॉरी ये आवाज़ हो रही है। ये पिक्चर में भी बना हुआ है, जैसे आप देख सकते हो कि इसमें आप इस तरीके से सामान को ऑर्गेनाइज कर सकते हो। इसमें इस तरीके के कंपार्टमेंट होते हैं, यहाँ पर आप लिपस्टिक्स रख सकते हो। अप्रॉक्सीमेटली आप 3 and 3 6 and यहाँ पे 2 लिपस्टिक्स और आ जाती हैं, 2 2, तो 6 एंड 4 10 लिपस्टिक्स आपकी यहाँ पे ऑर्गेनाइज हो जाएंगे। यहाँ पे आप कोई क्रीम या कुछ भी इसको ऑर्गेनाइज कर सकते हो। तो ये मैंने सेकंड मंगवाया है क्योंकि जो मेरा वाला था काफ़ी पुराना हो गया था। जो पहले वाला भी है वो मैंने अमेज़ॉन से ही मंगवाया था और उसमें यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर हल्का हल्का गंदा हो जाता है टाइम के साथ, आप चाहे कितना भी क्लीन रखो। तो अब उसको 2-3 इयर्स हो गए थे, इसलिए मैंने ये नया मंगवाया है। और ये 150 रुपीज़ का है एंड बिलीव मी 150 रुपीज़ में आप अपना इतना सारा सामान ऑर्गेनाइज़ कर रहे हो और वो भी इतनी खूबसूरती के साथ। जिन लोगों के पास ड्रेसिंग्स हैं, आप ड्रेसिंग के ऊपर इसको डेकोरेट कर सकते हो। अगर ड्रॉर है तो ड्रॉर के अंदर इसको लगा सकते हो। आपका सामान जब भी आपको जल्दी हो बहुत आराम से मिल जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये ट्रे और ये है 460 रुपीज़ की। मैंने इसको मंगा लिया और मैंने क्या देखकर इसको मंगाया था मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें भी कंपार्टमेंट्स बने हुए हैं, इसमें इस तरीके के कंपार्टमेंट्स हैं और आप कैसे इसमें चीज़ें ऑर्गेनाइज कर सकते हो। Let me show you the picture. इस तरीके से तो आप इसको अपने वॉशरूम्स में रख सकते हो, अपने ड्रेसर के ऊपर रख सकते हो, अपने ड्रेसिंग टेबल के ऊपर रख सकते हो। तो ये बहुत सुंदर लगेगा, काफ़ी मल्टीपर्पज़ है और ये खूबसूरत बहुत लगता है रखने के बाद। तो मुझे लगता है बहुत सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए ये काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, काफ़ी हार्ड है, तो इतनी जल्दी ये ख़राब होने वालों में से नहीं है। इसी तरीके का पहले मैंने Miniso से एक टिश्यू होल्डर मंगाया था, तो उसका एक्सपीरियंस भी मेरा काफ़ी अच्छा है, इसलिए मैंने इसको ऑर्डर किया था। And that's it. As usual मुझे लग रहा है कि मैंने सामान बहुत कम मंगाया है क्योंकि इतनी जल्दी मैंने आपको सारा सामान दिखा दिया है। डेली अपडेट्स के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, मेरा आईडी है TheHopeStory official. और ऐसे ही एक और अमेजिंग Haul के साथ मैं आपसे जल्दी ही मिलने वाली हूँ। Till then keep going and keep growing.